Class ninth chapter number three coordinate geometry. Coordinate geometry क्या होती है? ठीक है, कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं? किसी भी पॉइंट्स के, किसी भी लाइन के पॉइंट्स, लाइंस के पॉइंट्स। देखिए जैसे ये एक लाइन है, ठीक है, यहाँ से यहाँ ये कितना है डिफरेंस, अगर देखा जाए तो वन सेंटीमीटर टू सेंटीमीटर का डिफरेंस है, ये लेंथ हुई, ठीक है। और यही जब हम एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस की बात करते हैं, जैसे हॉरिजॉन्टल एक्स एक्सिस होता है और वर्टिकली वाई एक्सिस होता है। अब इस पॉइंट को मुझे चेक करना है, ये वाले लाइन को, इसके क्या कोऑर्डिनेट्स हैं। तो देखिए मैंने यहाँ से, मेरे पास से इधर मैंने वर्टिकली चेक किया तो इसमें ये कितना आ रहा है, टेन। मीन्स इस जगह से यहाँ का ये कितना है, ten centimetre. Same as it is मैं यहाँ से चेक करूँगी तो यहाँ से कितना आ रहा है ये थ्री, यानी इस पेन का जो ये पॉइंट है इसके कोऑर्डिनेट्स क्या हुए, हॉरिजॉन्टली टेन सेंटीमीटर है, सॉरी वर्टिकली ऐसे टेन सेंटीमीटर है और इस तरह से हॉरिजॉन्टली थ्री सेंटीमीटर है। तो इसके कोऑर्डिनेट्स क्या हुए, टेन थ्री, ठीक है। तो इस तरह से हमें कोऑर्डिनेट्स पता लगाने रहते हैं coordinate geometry में। देखिए coordinate geometry क्या है, very important branch of mathematics known as coordinate geometry. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसकी ब्रांच है, मैथ्स की ब्रांच है, जिसको सर्च अगर किया था तो किसने किया था, रेने डी कार्टेस ने। ये देखिए ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, ये वर्टिकल लाइन है। हॉरिजॉन्टल लाइन क्या कहलाती है, एक्स एक्सिस, और वर्टिकली क्या कहलाती है, वाई एक्सिस। तो किसी के भी, जैसे अब मैंने यहाँ पे पॉइंट रख दिया तो देखिए एक्स एक्सिस पे क्या पॉइंट है यहाँ पे वन, और वाई एक्सिस पे क्या है वन। तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या हो गए हमारे, वन वन। एक्स का पहले आएगा और वाई का बाद में आएगा। तो एक्स का कितना है वन और वाई का कितना है वन। तो ये हो गए कोऑर्डिनेट्स इस पॉइंट्स के, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये एक्स एक्सिस है, एक्स एक्सिस में यहाँ राइट हैंड साइड में अगर जाएंगे तो ये पॉजिटिव एरिया है, ये नेगेटिव है। इसी तरह से वाई एक्सिस में ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव एरिया है, नेगेटिव एक्स एक्सिस है, ठीक है। ये पॉजिटिव डायरेक्शन, ये नेगेटिव डायरेक्शन, ये positive direction positive Y direction है, ये नेगेटिव वाई डायरेक्शन है।
देखिए इसमें आप देख सकते हैं, अगर हम बी पॉइंट, बी के कोऑर्डिनेट्स निकालेंगे तो बी एक्स एक्सिस पे कौन से पॉइंट पे है? 4, और वाई एक्सिस पे 3, यानी बी के कोऑर्डिनेट्स क्या हुए? 4 एंड 3। इसी तरह से एम के निकालते हैं। एम देखिए ये एक्स एक्सिस नेगेटिव है, ठीक है, तो एक्स एक्सिस पे कौन सी वैल्यू है? माइनस थ्री, यानी एम का एक्स एक्सिस पे कौन सा पॉइंट हुआ? माइनस थ्री, और वाई पे 4, क्योंकि ये देखिए पॉजिटिव है। ध्यान से देखिए, ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है और ये भी नेगेटिव है। अब इसी तरह से देखिए एल, एक्स एक्सिस पे पहले आप देखिए तो कौन से पॉइंट पे आ रहा है? माइनस फाइव, नेगेटिव है, और वाई एक्सिस पे कहाँ पे आ रहा है? माइनस फोर, यानी एल के जो कोऑर्डिनेट्स हुए वो क्या हुए? Minus five, minus four. S, S के पॉइंट्स इसी तरह फाइंड आउट कीजिए। एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस पे ये कहाँ पे आ रहा है? 3, और वाई एक्सिस पे माइनस फोर, यानी इसके कोऑर्डिनेट्स क्या हुए? 3 एंड माइनस फोर।